क्लास, हेलो क्लास, उम्मीद है आप सभी काफ़ी अच्छे हैं। तो जैसा कि आपको याद होगा, हम ऊपर <clears throat> अपना जो फर्स्ट टॉपिक है वो क्लियर कर चुके थे, जिसमें हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में जाना, मेटल और non-metals की। आज हम जो हमारा सेकंड टॉपिक रहेगा केमिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ metals, इसके बारे में हम डिटेल से जानते हैं। I hope ये जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं <clears throat> इन्हें आपने सॉल्व कर लिया होगा, जैसे कि मैंने आपको हाईलाइट करवा दिया था लास्ट चैप्टर के दौरान। तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं। <clears throat> तो आपका जो फर्स्ट पैराग्राफ है इसमें क्या कहा जा रहा है, we will learn about the chemical properties of the metal as the following section. <clears throat> In section के में, इन सेक्शंस के दौरान हम जो है copper, iron, lead, magnesium, zinc, sodium, aluminium, इन कुछ metals के सैंपल कलेक्ट करेंगे और फिर सबसे पहले देखेंगे कि क्या होता है जब एक मेटल जो है उसे एयर की प्रेजेंस में जलाया जाता है। तो ये एक्टिविटी दी हुई है, इसमें ऐसा ही किया हुआ है कि आपने क्या किया है, कुछ मेटल लिया है और उसको जलाया है। जैसे कि आप देखिए ऑलमोस्ट ऑल हमारे सारे के सारे जितने भी metals होते हैं, जब कभी भी हमारे ऑक्सीजन के साथ में वो मिलेंगे तो हमारे मेटल ऑक्साइड्स बनाएंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आप अपने जो नोट्स बनाते हैं उसमें नोट कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम कॉपर लेते हैं, कॉपर को अगर हम ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न करते हैं तो हमारा कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा, ठीक है। वैसे ही अगर हम एल्युमिनियम को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बना जो है बर्न करते हैं तो हमारा एल्युमिनियम ऑक्साइड बन जाएगा। क्योंकि ये दोनों metals हैं तो ये क्या बना रहे हैं, मेटल ऑक्साइड बना रहे हैं। चलिए इसके बाद में कहा जा रहा है कि याद करने की कोशिश करिए जो आपने चैप्टर सेकंड में पढ़ा था, कॉपर ऑक्साइड जो है जब कभी भी हाइड्रोक्लोरिक के साथ में रिएक्ट करता है तो वो मेटल ऑक्साइड ब-, बनाता है, जो कि हमारे बेसिक होते हैं नेचर के अंदर। लेकिन जो कुछ metals हैं वो इस तरीके के ऑक्साइड्स बनाते हैं जो कि एसिडिक बिहेवियर तो शो करते ही हैं, साथ ही साथ में आपका जो बेसिक बिहेवियर होता है वो भी शो करते हैं। ऐसे कौन-कौन से हैं, जैसे कि अगर हम एल्युमिनियम ऑक्साइड की बात करें, जिंक ऑक्साइड की बात करें, तो ये जो हैं आपके दोनों तरीके का क्या शो करते हैं, नेचर शो करते हैं, और इन्हें ही क्या बोला जाता है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन रहेगी हमारे यहाँ, हमारे लिए यहाँ पर। तो यहाँ से देखिए ज़रा, ये वाली जो है लाइन, इस लाइन को ज़रा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो हमारे क्या होते हैं ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स।
तो इस लाइन पे ज़रा ध्यान दीजिएगा। चलिए, तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो है रिएक्ट करता है in a following manner with the acid and base. अगर एसिड के साथ में हम देखें तो आप हमारा एल्यूमिनियम ऑक्साइड है, जब कभी भी हम उसे एसिड के साथ में रिएक्ट करवाएँगे तो एल्यूमिनियम क्लोराइड हमारा बन जाएगा। और अगर हमारा बेस है सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ में रिएक्ट करवाते हैं एल्यूमिनियम ऑक्साइड को तो हमारा सोडियम एल्यूमिनेट बन जाता है। तो इस तरीके का क्या होता है, बिहेवियर शो करते हैं दोनों ही, एसिड भी और बेसिक भी। इन्हें क्या बोला जाता है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। ओके, आगे क्या है, most of the metal oxides हमारे ज़्यादातर कैसे होते हैं, इनसॉल्युबल होते हैं वाटर के अंदर। और क्या होता है, some of these are dissolve in water to form alkalis. तो कुछ जो है, कुछ हद तक जो है वाटर के अंदर डिसॉल्व होकर क्या फॉर्म करते हैं, एल्कलीज फॉर्म करते हैं। और सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो होता है वो वाटर के अंदर क्या प्रोड्यूस करता है, एल्कलीज। जैसे कि आपका सोडियम ऑक्साइड देख लीजिए, पोटेशियम ऑक्साइड देख लीजिए, आपका क्या बना रहे हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, जो कि कैसे होते हैं नेचर के अंदर, एल्कलीज होते हैं। चलिए आगे क्या दिया जा रहा है, आगे है आपका, जैसे कि हमने 3.9 एक्टिविटी में देख लिया था, जो सारे के सारे जो metals होते हैं वो रिएक्ट नहीं करते हैं हमारे ऑक्सीजन के साथ में बिल्कुल सेम रेट में। कुछ जो है, कुछ डिफरेंट metals हमारी अलग रिएक्टिविटी शो करते हैं मेटल ऑक्सीजन के साथ में। और जो metals होते हैं जैसे कि आपका पोटेशियम हो गया या सोडियम हो गया, ये काफ़ी तेज़ी से जो है रिएक्ट करते हैं जब इन्हें खुले ओपन एरिया में जो है रख दिया जाता है, तो इन्हें हम जो है इस एक्सीडेंट यानी कि इनमें अचानक से आग लग जाती है और आग लगने से बचाने के लिए लगातार हम इन्हें क्या करते हैं, केरोसिन जो ऑयल होता है इनके अंदर डिप करके इन्हें स्टोर करते हैं। अगर हम इन्हें ऑर्डिनरी टेम्परेचर पर मेटल को, जैसे कि मैग्नीशियम हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, जिंक हो गया, लेड हो गया, इनको कवर कर देते हैं, इनके ऊपर जो होती है बहुत ही पतली सी ऑक्साइड की लेयर चढ़ जाती है और वो क्या काम करती है, इन्हें एयर के साथ में कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट में डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट में आने से बचाती है और फर्दर जो ऑक्सीडेशन होता है उससे भी रोक देती है। ठीक है, तो आपका जो एल्यूमिनियम होता है, जिंक होता है, लेड होता है, मैग्नीशियम होता है, इनको जो है अगर हमें जलाना होता है तो इनके ऊपर से जो इनकी ऑक्साइड की परत होती है वो हमें निकालनी पड़ती है। जो आयरन होता है वो सीधे तरीके से बर्न नहीं होता है, लेकिन जो आयरन फिलिंग्स होती हैं वो आपने देखा होगा जब कभी भी जो हमारा नाइफ़ होता है उसे जब हम शार्प करवाते हैं तो उसमें से आयरन फिलिंग्स निकलती है और उसमें से आपने देखा हो वो कितनी ज़ोर से जलती हैं। ठीक है, तो अगर नहीं देखा है तो ये देखने लायक चीज़ होती है, आप देख सकते हैं कहीं भी जहाँ पर वो जो नाइफ़ वगैरह शार्प होते हैं। कॉपर जो होता है वो आपका बर्न नहीं होता है।
लेकिन जब कभी भी जो मेटल होता है उसके ऊपर क्या होगा, metal is coated with a black coloured layer of copper oxide. तो यहाँ पर जो होता है डायरेक्ट कॉपर बर्न नहीं होता है, उसके ऊपर भी एक ऑक्साइड की लेयर होती है। और सिल्वर जो गोल्ड होते हैं वो रिएक्ट करते ही नहीं है हमारे, जब कभी भी ऑक्सीजन कितने ही ज़्यादा टेम्परेचर पर भी हो। चलिए यहाँ पर जो आपका लिखा हुआ है डू you know, इसमें जो है एक अच्छी खासी प्रोसेस दी हुई है जिसका नाम है एनोडाइजिंग। एनोडाइजिंग एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें एल्यूमिनियम को क्या किया जाता है, जो आपका सल्फ्यूरिक एसिड होता है इसके साथ में जब रिएक्ट करवाते हैं तो क्या होगा, जो उसमें से निकलने वाली ऑक्सीजन होती है वो एल आपका जो एल्यूमिनियम होता है उसके ऊपर एक थिक लेयर प्रोवाइड करवा देती है, ताकि ये आपका जो एल्यूमिनियम है वो आगे जाकर डिके ना करे, क्योंकि उसके ऊपर एक ऑक्साइड की परत बन जाएगी। तो इसे ही बोला जाता है एनोडाइजिंग। नेक्स्ट जो है हमारा, जैसे कि हमने एक्टिविटी परफॉर्म की थी 3.9 के अंदर, और जिसमें हमने क्या देखा था, जो सोडियम है वो काफ़ी ज़्यादा रिएक्ट होता है। मैंने भी पीछे भी बताया कि अगर हम उसे ओपन में रखेंगे तो उसमें अचानक से आग लग जाती है। और क्या है, the reaction of the magnesium is less vigorously, यानी कि अगर हम सोडियम को कंपेयर करें मैग्नीशियम के साथ में तो मैग्नीशियम जो है वो लेस हमारा रिएक्टिव होता है। बट जो आपका burning in oxygen does not help to decide about the reactivity, लेकिन हम ऐसा डिसाइड नहीं कर सकते कि ये ज़्यादा रिएक्टिव है या फिर ये नहीं है, केवल बर्निंग के बेसिस पर। तो जिंक, आयरन, कॉपर और लेड जो होते हैं वो अगर हम देखें, let's see some more reactivity कि कैसे कैसे जो है हम इनकी रिएक्टिविटी के ऑर्डर पर हम इन्हें सेग्रीगेट कर सकते हैं। क्या होगा अगर मेटल जो है रिएक्ट कर, किस तरीके से रिएक्ट करते हैं वाटर के साथ में, तो देखते हैं हम यहाँ पर क्या किया हुआ है इस एक्सपेरिमेंट में। यहाँ पर जो ये बर्नर है, बर्नर के साथ में ये जो ये वाला ये पॉइंट जो है, यहाँ पर एक तरीके से जो है एक लकड़ी का पीस मान मान सकते हैं जिसे पानी में भिगोया हुआ है। तो जैसे जैसे यहाँ से हीट यहाँ पर पहुँचेगी, जो वाटर है वो उसकी स्टीम यहाँ से आएगी और मेटल के साथ में जो है रिएक्ट करेगी। और यहाँ से जो है हम देख सकते हैं जो स्टीम के थ्रू ही ये यहाँ से होते हुए हाइड्रोजन गैस जो है वो इवॉल्व हो रही है। तो जब कभी भी हमारा मेटल वाटर के साथ में रिएक्ट करता है तो एक तो हमारा मेटल ऑक्साइड बनेगा। तो यहाँ पर जो मेटल के साथ में हमारी ऑक्सीजन रिएक्ट करे तो मेटल ऑक्साइड बनेगा, बिल्कुल आसान है। तो आगे क्या है, तो आगे फर्दर जो इसमें से हाइड्रोजन गैस भी लिबरेट होती है और मेटल ऑक्साइड जब वाटर के साथ में रिएक्ट करता है तो मेटल हाइड्रोक्साइड बनाएगा। देखिए जैसे कि आपका क्या है, पोटेशियम है एक तरफ, सोडियम है, दोनों को वाटर के साथ में रिएक्ट किया है तो आपका एक सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, एक पोटेशियम हाइड्रोक्साइड हो गया, साथ में आपकी हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो रही है और कुछ एनर्जी भी रिलीज हो रही है।
आगे क्या है, जब आपका कैल्शियम जो है वाटर के साथ में रिएक्ट करता है तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है और साथ में हाइड्रोजन गैस भी बनाता है। इसी के साथ में जो मैग्नीशियम है वो बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं करता है ठंडे वाटर के साथ में, लेकिन it react with the hot water to form the magnesium hydroxide and hydrogen. ये रिएक्ट करता है केवल गर्म पानी के साथ में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है ध्यान रखने लायक, तो मार्क लगा लेना ये वाली जो लाइन है <clears throat> कि आपका जो मैग्नीशियम होता है वो क्या ठंडे पानी के साथ में रिएक्ट नहीं करता है, जबकि वो गर्म पानी के साथ में रिएक्ट करता है। और अगर आपको फ्लोटिंग बबल्स दिखाई देते हैं तो ये कैसे होते हैं, हाइड्रोजन से भरे हुए होते हैं। जो मेटल जैसे कि आपका एल्यूमिनियम हो गया, आयरन हो गया, जिंक हो गया, ये दोनों ये रिएक्ट ही नहीं करते हैं आपके, ना तो ठंडे पानी के साथ में और ना ही गर्म पानी के साथ में। लेकिन जब इन्हें स्टीम मिलती है तब ये रिएक्ट कर जाते हैं। तो ये लाइन भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपके कौन-कौन से जो मेटल हैं वो केवल जो है स्टीम के साथ में रिएक्ट करते हैं, ना कि ठंडे या गर्म पानी के साथ में। तो कौन-कौन से हैं वो, आपका आयरन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया और जिंक हो गया। चलिए, तो मेटल जैसे कि आपका लेड, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड होता है, वो रिएक्ट करते ही नहीं है पानी के साथ में बिल्कुल भी। तो इन्हें आप सेग्रीगेट कर सकते हैं, इनका एक चार्ट बना सकते हैं कि कौन से पानी के साथ में रिएक्ट करते हैं, कोल्ड वाटर के साथ में कौन से करते हैं, हॉट वाटर के साथ में कौन से करते हैं, स्टीम के साथ में कौन से करते हैं और कौन से बिल्कुल भी रिएक्शन शो नहीं करते। आगे है व्हाट हैपन, क्या होता है अगर मेटल जो है वो रिएक्ट करते हैं हमारे एसिड के साथ में। तो देखें ज़रा, मेटल अगर हम डाइल्यूट एसिड उनके अंदर डालते हैं तो हमारा हाइड्रोजन गैस और सॉल्ट बन के तैयार हो जाता है। तो ये एक एक्टिविटी दी हुई है जिसमें हमने क्या किया हुआ है, हमने एक रिएक्टिविटी राइट द इक्वेशन, हमने क्या किया है, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और जिंक और आयरन जो हैं इनके ऊपर हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है उनको डाला है और इसमें से hydrogen gas is not evolve when the a metal react with a nitric acid. जो आपकी हाइड्रोजन गैस है वो कभी इवॉल्व नहीं हुई है जब कभी हमारा नाइट्रिक एसिड उसके अंदर मिलाया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जो हमारा नाइट्रिक एसिड होता है वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। अब ज़रा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते कौन से हैं, ठीक है। तो आगे क्या है, it oxidise the H two, तो ये ऑक्सीडाइज करेगा हाइड्रोजन को, प्रोड्यूस करेगा वाटर को। ऑक्सीडाइज का मतलब क्या हुआ, जो ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाते हैं, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो आपका ऑक्सीजन को प्रोवाइड करवाएंगे वो कहलाएंगे। तो हाइड्रोजन प्रोड्यूस हो जाएगा, हाइड्रोजन के साथ में रिएक्ट करके हमारा वाटर प्रोड्यूस हो जाएगा और it self reduce to any nitrogen oxide, और ये खुद को क्या करेगा, रिड्यूस करेगा। बट जो हमारा मैग्नीशियम होगा और मैग्नीज होगा वो रिएक्ट करेगा हमारा डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड के साथ में और रिएक्ट जो है इवॉल्व करेगा हमारा हाइड्रोजन गैस को।
तो इसी बेसिस पर, इस ऑब्जर्वेशन के बेसिस पर जो हमारी बबल्स आ रहे हैं वो कितने फास्टेस्ट आ रहे हैं इन केस ऑफ मैग्नीशियम और also the exothermic in case. तो हमारा एक तो बबल्स कितनी तेज़ी से बन रहे हैं, दूसरी तरफ जो है इनमें से कितनी जो है हीट निकल रही है, एक्सोथर्मिक है। The reaction decreases in order, सबसे कम जो है मैग्नीशियम में होगा, फिर एल्यूमिनियम में, फिर जिंक में और फिर आयरन में। तो सबसे, सबसे ज़्यादा हम देख सकते हैं कि सबसे जल्दी जो है बबल्स बनेंगे आपके मैग्नीशियम में, फिर एल्यूमिनियम, फिर जिंक और फिर आयरन। तो ये है रहेगा आपका। इन केस ऑफ कॉपर, अगर कॉपर की बात करें हमारे कोई भी बबल्स दिखाई नहीं देंगे। टेम्परेचर रिमेन अनचेंज, अगर जो टेम्परेचर है वो चेंज नहीं होता है। This is so that the copper does not react with dilute H C L. तो इससे हमें पता चल जाएगा कि हमारा डाइल्यूट एच सी एल जो है वो कॉपर के साथ में रिएक्ट नहीं करता है बिल्कुल भी। अब एक और इम्पोर्टेंट चीज़ आई है, एक्वारेजिया। क्या होता है एक्वारेजिया? ये एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है रॉयल वाटर। आपने ये सुनार के पास ज़रूर देखा होगा, जिसमें क्या होता है, इसके अंदर आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है और कंसनट्रेटेड नाइट्रिक एसिड होता है जो कि 3.1 के रेशो में होता है, जिसके अंदर आप जो है गोल्ड वगैरह को जो है साफ़ करते हैं, डिज़ोल्व करते हैं। Neither acid and can do so alone, यानी कि इनमें से अगर कोई एक एसिड है तो वो ऐसा अकेला नहीं कर सकता कि वो गोल्ड को जो है मेल्ट कर दे। और जो एक्वारेजिया है वो हाईली कोरोसिव होता है, बहुत ही जल्दी चीज़ों को जंग लगा देता है। फ्यूमिंग लिक्विड, इसमें से स्मेल भी आती है। और क्या है, it is a few reagent that are able to dissolve the gold and platinum. केवल बहुत ही कुछ जो हैं आपके रिएजेंट हैं जो कि गोल्ड और प्लेटिनम को जो है आपका मेल्ट कर सकते हैं। How do metals react with the solution of the other metal salts, किस तरीके से जो है आपके मेट, metals जो हैं वो रिएक्ट करते हैं solution of other metal salt के साथ में। तो आपका यहाँ पर मेटल ए है और सॉल्यूशन है आपका मेटल बी के साथ में, तो यहाँ पर सॉल्यूशन बन जाएगा मेटल ए का और दूसरी तरफ आ जाएगा मेटल बी। इसका मतलब क्या हुआ है, ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, अगर आपको याद हो तो। नेक्स्ट है आपका, <clears throat> अगर यहाँ पर इसका आप ध्यान देंगे तो आयरन फिलिंग के साथ में एक ये कॉर्क लगाई हुई है, थ्रेड लगाई हुई है और कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन के अंदर डाला हुआ है। इधर क्या है हमारा, ये आयरन सल्फेट सॉल्यूशन बन जाएगा और कॉपर की जो है वो वायर बन जाएगी। रिएक्ट रिएक्टिविटी सीरीज़ की अगर हम बात करें तो ये आपकी रिएक्टिविटी सीरीज़ है। जो सबसे मोस्ट रिएक्टिव हैं वो हमारे सोडियम, आपका पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, एल्यूमिनियम हो गया। फिर रिएक्टिविटी धीरे धीरे डिक्रीज़ होती चली जाएगी हमारा, जैसे जिंक हो गया, आयरन हो गया, लेड हो गया, हाइड्रोजन हो गया, कॉपर हो गया, मरकरी हो गई, सिल्वर हो गए और गोल्ड। ये बिल्कुल ही आपके लीस्ट रिएक्टिव होते हैं, तो ये आपने याद करनी है।
और इसी के साथ में इन क्वेश्चंस का जो है आपने जवाब देने की ट्राई करना है। और फिर हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इसका जो नेक्स्ट पार्ट रहेगा। अगर आपका, आपको आज का ये चैप्टर जो है वो अच्छा लगा हो तो इस सेशन को यानी कि ये जो वीडियोस हैं हम लगातार लाते रहेंगे। इसी के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Okay, have a good day.